नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, आज हम झड़ते कमज़ोर बालों से परेशान लोगों को एक बहुत ही आसान और अचूक उपाय बताने वाले हैं। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को दबाएँ। दोस्तों, हम सभी जैसा जानते हैं कि सौंफ का इस्तेमाल खाने की चीज़ों में किया जाता है। यह हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी होती है। सौंफ में काफ़ी पोषक तत्व होते हैं। सौंफ कैल्शियम के साथ साथ आयरन और सोडियम का अच्छा सोर्स है। सौंफ में पोटेशियम जैसे खनिज तत्व भी होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सौंफ हमारे बालों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है? सौंफ के तेल से झड़ते हुए बाल रुक सकते हैं। अगर नहीं तो चलिए हम आपको आगे की जानकारी देते हैं। सौंफ का तेल बनाने के लिए हम सबसे पहले एक पैन में जैतून या नारियल का तेल डालेंगे और उसमें सौंफ के दाने डालेंगे। तेल को उबाल लेंगे और उबाल आने के बाद पैन को मध्यम आंच पर रखेंगे और थोड़ी देर पकाएंगे। इसके बाद तेल को ठंडा होने देंगे और फिर कंटेनर में डाल देंगे। बालों के झड़ने की समस्या है तो सौंफ का तेल हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। नारियल के तेल में इसको मिलाकर लगाएंगे। सौंफ के तेल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबायल प्रॉपर्टीज स्कैल्प को स्वस्थ रखते हैं। साथ ही ये हमारे बालों को मॉइस्चराइज भी रखता है। स्कैल्प को क्लीन रखना बहुत अधिक ज़रूरी है, इससे बालों में इन्फेक्शन नहीं होता है। स्टोन, डैंड्रफ, इरिटेशन और एक्जिमा जैसे तत्व इन सभी परेशानियों को कम करता है। सौंफ में विटामिन सी, कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम होता है, जो हमारे पोर्स को पोषण देता है। इससे बालों को मजबूती मिलती है। आमतौर पर पोषक तत्वों की कमी होने पर हमारे बाल पतले और झड़ने लगते हैं। सौंफ के तेल का उपयोग करने से हमारे बालों को पोषण मिलता है और हमारे बाल टूटने और झड़ने बंद हो जाते हैं।